जन्म कुंडली का लाभ भाव, ये भाव तय करता है कि जातक के जीवन काल में धन आगमन की स्थिति कैसी होगी। वैसे देखा जाए तो कुंडली का द्वितीय भाव अर्थात धन भाव ये मजबूत हो तो भी जातक हो सकता है लक्षपति और कोटिपति हो, कारण उसे जन्मजात ही पैतृक संपत्ति के रूप में बहुमात्रा में धन प्राप्त हो। लेकिन लाभ भाव बली होना इस बात की सूचना है कि जातक अपने जीवन काल में खुद के बदौलत कितना धन अर्जित करेगा। अब ये जो योग मैं आपको बता रहा हूं, ज्योतिष शास्त्र कहता है इस योग के होने से 30 वर्ष की उम्र आने पर या 30 वर्ष की उम्र पहुंचते पहुंचते जातक लक्षपति बन जाता है। और जैसा मैंने कहा कि आज के इस परिवेश में, क्योंकि ये ज्योतिष सूत्र जब बनाए जा रहे होंगे उस समय किसी के पास लाख रुपए होने का मतलब है वो अतुल संपदा का मालिक होगा, और आज के इस परिवेश में परिस्थिति बदल गई है तो आप इसे करोड़ में तब्दील करके समझिए। तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि ये सूत्र तो पहले भी आपने सुना, आज मैं थोड़ा सा अलग इसमें आपको बताने वाला हूं कि धन लाभ भाव का स्वामी लाभ भाव में, लग्न में, पराक्रम में, धन में, पंचम में और नवम में। फिर से एक बार, लाभेश यानी ग्यारहवें भाव का मालिक ग्यारहवें भाव में, लग्न में, धन में यानी द्वितीय भाव में, तृतीय भाव में, पंचम में अथवा नवम भाव में बैठा हो तो ऐसा जातक जीवन काल के तीसवें वर्ष में लक्षपति बनता है, यानी लखपति बनता है। परंतु अब अगला सूत्र समझिए कि लाभ भाव का स्वामी लाभ भाव में, लग्न में, द्वितीय भाव में, तृतीय भाव में, पंचम भाव में या नवम भाव में बैठे हों और शुभ ग्रह से दृष्ट हों, वो पापग्रह खुद हो सकते हैं, वो शनि हो सकते हैं, लेकिन वो शुभ ग्रह से दृष्ट हों तो जातक कोटिपति बनता है, यानी करोड़पति बनता है। फिर से नोट करिए कि मैंने जिन छह भावों की गणना की, अर्थात धन लाभ भाव की, धन भाव की, लग्न की, तृतीय की, पंचम और नवम की, इसी में लाभेश आपके बैठे हों और वो किसी शुभ ग्रह से दृष्ट हों, यानी शुभ ग्रह से दृष्ट होना जरूरी है, तो ऐसी अवस्था में जातक करोड़पति बनता है। अब सवाल उठता है कि योग होने से कोई न तो लखपति बनता है न करोड़पति। हां, योग हैं तो वो प्रयत्न कराने के लिए, प्रयत्न करने के लिए मजबूर अवश्य करेंगे, लेकिन योग के साथ साथ जातक की चाहत होनी चाहिए, जातक की महत्वाकांक्षा, आकांक्षा होनी चाहिए। अगर आकांक्षा है तो निसंदेह कुंडली के योग कमजोर भी हों तब भी जातक लखपति और करोड़पति तो बेहद आसानी से बन सकता है। उसके लिए जरूरी है उसकी महत्वाकांक्षा, उसकी आकांक्षा, उसकी चाहत। तो आपकी कुंडली में ये योग है, अवश्य ही होगा, मिला लीजिएगा।